दूसरों हम बात करेंगे आज प्लांड किंग्डम मेडिसिन की जिसका नाम है अग्यावा अमेरिकाना यह ज्यादा तर अमेरिका में फाउंड अमेरिका में मिलती इसलिए आप इसके नाम सी गेस कर सकते हो अग्यावा अमेरिकाना यहां पर भी एवलेबल होती है दोस्तों इसके रूट्स इसके रूट्स आप देख सकते हो बहुत हाड होते हैं बहुत शार्प होते हैं बहुत काटे जैसे होते हैं इसके रूट्स आप देखो कितने ठीक है कितने शार्प है अभी यहां पर अगर कोई soft ही चीज और अगर आप देख सकते हो इतने hard इसके leaves इतने काटे जैसे इसके leaves की लग जाए तो hole हो जाए या फिर cut जाए दूसरे इसके roots and कुछ इसके juice medicine के लिए हम use कर सकते है most of the cases जैसे constipation, then अगर gas की शिकायत है, high gastritis है, jaundice है, diarrhea patient, diarrhea से suffering है यह सब चीजों में आप इसके use कर सकते हो इसके roots काम में लिये जाते है medicine बनाने के दोस्तों यहाँ पर देखो आप सारे जो लगे हुए है, सब एक ही plant के है दूस्तों यह one of the main, one of the major इसका जो काम है, वो है milk production महिलाए जब breastfeeding, breastfeeding phase में होती है तो अगर इसका roots as a medicine के तोर पर आप इसका use कर सकते हो, use करते हो तो definitely increases the milk production और इसकीन के लिए भी काफी ज़्यादा हद तक अच्छी साबित हुई दोस्तों है है इस पर लगाने से है इस growth अच्छे होते है इसके इसमें कुछ chemical जो प्रॉपर्टीज होती है उससे दोस्तों swelling यानी सरीर में कहीं सूजन हो, cut हो गया हो, घाव बन गया हो, सूजन में सब कम हो जाता है और इसका major and effective आप काम बोल सकते हो जैसे in digestion, खाना नहीं पचरा है, गैस बन रहा है, constipation की शिकायत है, इन सब किसे में आप इसका यूज कर सकते हो, bloody diarrhea है, diarrhea में अगर blood आ रहा है, infection हो तो आप इसका यूज कर सकते हो, then increased milk production मैंने आपको बता दिया, hair loss, बाल जड़ रहे हैं, hair weak हो गए है, इन सब में आप इसका यूज कर सकते हो, then दोस्तों अगर इसका यूज होता है, तो definitely कुछ side effects तो ज़रूर होंगे, possibly हम side effects की बात करें तो, pregnancy में बिल्कुल इसका यूज नहीं करना है, ये बिल्कुल unsafe है, pregnancy में, कभी-कभी miscarriage का chances, या फिर कभी-कभी you try and bleeding हो सकते, because of that medicine, तो इसका pregnancy में यूज बिल्कुल ना करें, proper dose and tuition के हिसाब से दिया जाता है, बच्चे हैं तो उसका अलग dose होगा, बढ़े हैं तो उसका अलग dose हम adjust करके देंगे दोस्तों में, अब देख सकते हैं यहाँ पर जो plant लगे वे हैं और प्रॉपर अग्याव अमेरिक कहना के हैं, दो या तीन लगे वे हैं और प्रॉपर इसके leaves दोस्तों बहुत शार्प होते हैं जिसे मैंने आपको बताया, और जो अलकॉलिक हैं जो अलकॉल जो शराप की मातरा ज्यादा लेते हैं तो डेफिरेंटली वो भी इन सब में बिल्कुल सेफ नहीं होती है दोस्तों मेडिसिन, तो दोस्तों सब कुछ हमने बात कर ली यूजसे बात कर ली कहाँ पर यह पाए जाते हैं क्या-कियाइश के प्रॉपर साईstr एफिक्त हैं ज़ादा श्कीन पर लगाना नहीं होता है दोस्तों डेफिरेंटली कुछना कुछ नजीस इफिक्त होते हैं बिन अ Когда यह ऐसं फैसे चीजों में safe नहीं है वो भी हमने बात कर ली तो अगर वीडियो से अच्छी लगी हो तो like and share जरूर करें मेरे चैनल को subscribe कर लें तक कि ऐसे ही मैं health related videos आपके लिए लाता रहूं और अगर इस वीडियो से कुछ भी doubt है तो मुझे definitely comment box में comment करें बताए क्या दिक्कत है definitely उसका solution मिलेगा तो उसको मिलते हैं next वीडियो में एक और नए topic के साथ में तब तक के लिए शुक्रिया जाहिन Thank you